नमस्कार, आप देख रहे हैं YouTube channel GSMP clinic and news में आपका स्वागत है। आज हम पांच ऐसे बीमारी जिसके हम चर्चा करने जा रहे हैं, वह है खांसी, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, दमा, गला बजना। अक्सर जिन लोगों को एलर्जी की बीमारी रहती है, थोड़ा सा भी दही, अरमूद, कोई भी ठंड चीज़ खा लें तो उनको ये सारा बीमारी शुरू हो जाता है। डर के मारे वो लोग दही नहीं खा पाते हैं, केला नहीं खा पाते हैं, कोई भी गुआवा नहीं खा पाता है, सेव नहीं खा पाता है, यहाँ तक छूना भी बड़ी मुश्किल रहता है, ठंड पानी भी लोग नहीं पी पाता है। और इसके लिए वो लोग इलाहाबाद के सुनते हैं कि मछली में जो दवा दिया जाता है वो लोग खाते हैं, पता नहीं कितना फ़ायदा मिलता है। यदि आपको भी इस ढंग का बीमारी है, खांसी, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, दमा और गला, आपको साउंड एकदम बिल्कुल बच गया है, साउंड नहीं आ रहा है, आपका साउंड बैठ गया है, तमाम तरह के आप चिकित्सा ले ले लिए हैं, उसके बाद भी आपको फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो आपके लिए मैं एक दवा अनुसंधान किया हूँ जिसका नाम है कफ क्योर फाइव प्लस। ये पांच जड़ी बूटियों से मिलकर उसके अर्क को निकाल कर ये बनाया गया है, उनके लिए बहुत ही कारगर है। हम भी बाज़ार के जो भी दवा बने बनाए रहता है वो सभी बीमारियों पर कारगर नहीं हो पाता है। हमने सोचा कि क्यों ना इस पर कोई नया खोज अनुसंधान और रिसर्च किया जाए, तो मैंने रिसर्च को आगे बढ़ाया और धीरे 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 ये कफ क्योर फाइव प्लस, इसका हमने नाम रखा कफ क्योर फाइव प्लस। ये कफ क्योर फाइव प्लस दवा आपको इसलिए रखे हैं कि इससे खांसी, दमा, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, गला बजना, गला आपको लगता है कि एकदम साउंड ही उनका बैठ गया है, आपको भी अगर साउंड किसी दिन बहुत ज़्यादा दिनों से अगर बैठ गया है, गला बैठ गया है और कोई भी उपाय कर रहे हैं, यदि आपको नहीं आ रहा है तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें हमने तुलसी का प्रयोग, नीम का प्रयोग, अडूसा का प्रयोग, कपूर का प्रयोग हमने किया है और इसका रिजल्ट हम देखते हैं कि हमारे देश के जितने जड़ी बूटी हैं बेहतरीन कारगर हैं और कोई भी दमा, स्नोफिलिया और ये आपको जो भी एलर्जी की दवा आपको काम नहीं कर रही है, हमेशा आप हाँफते रहते हैं, थोड़ा सा भी कोई काम कर लिए हाँफना शुरू हो गया, हमेशा छाती जो है कफ से भरा रहता है। यहाँ तक ले बच्चों को भी खांसते खांसते उनकी जान निकल जाती है और धीरे धीरे हार्ट के तरह मरीज हो जाते हैं और हार्ट के जैसा ही अपना वो बिहेव करने लगते हैं। अड़सा अड़सा जिसे होम्योपैथिक में जस्टिसिया क्यू नाम की दवा बनी है या जस्टिसिया पोटेंसी में जो खांसी के लिए लोग देते हैं, हमने आयुर्वेद में पढ़ा है कि जब तक धरती पर आडूसा है और क्षय रोग टीबी ठीक ना हो तो आश्चर्य की बात है। हम तो सामान्य आपको खांसी की बात कर रहे हैं, आपको जान के आश्चर्य होगा कि ये टीबी में भी बहुत ही कारगर है। एमडीआर मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस इतने बड़ा जांच रिपोर्ट हमने देखा डॉक्टर का, हम मेरा भी सर घूमने लगा, क्या होम्योपैथिक दवा से इस ढंग का घातक बीमारी जो है एमडीआर टीबी का दवा जो लेते ले रजिस्ट हो गए हैं, क्या उनको ठीक किया जा सकता है? तो बिल्कुल ठीक किया जा सकता है। होम्योपैथिक में भी आपको ऑप्शन बहुत ज़्यादा है। आप देख रहे होंगे हार्ट का मरीज जहाँ पर हार्ट बदलने के सिवा कोई उपाय नहीं रहता है, वहाँ पर भी होम्योपैथिक दवा से ठीक हो रहे हैं। हम समाचार में आप देख सकते हैं, यूट्यूब में ऐसे चैनल में ऐसे खबर को आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो आपको यदि दमा का आपको बीमारी है बहुत दिनों से, आपका दमा ठीक नहीं हो रहा है, उसके साथ भी बहुत तरह का बीमारी आपको आ गया है, आपको मन करता है कि केला खूब खाएं, केले का शौकीन है आप, दही का बहुत लोग शौकीन रहता है, लेकिन वो दही खा लेंगे तो खैर उनका खैर नहीं है। और कोई अगर फल खा लिया, संतरा खा लिया, केला खा लिया, ठंडा पानी कोल्ड वाटर पी लिया, तो उसको तो पूछिए नहीं, वो तो खांसते खांसते खांसते, ऐसे भी हम कई लोगों को देखते हैं जब उनको खांसी उपड़ जाती है, खांसी शुरू हो जाता है, तो ये आधे घंटे से लेकर एक घंटा तक सुबह को खांसते रहते हैं। बहुत देर खांसने के बाद में वो रिलैक्स उनको हो पाता है। ऐसे मरीज के लिए कफ क्यूर फाइव प्लस अमृतुल है। ये आप दवा मेरे पते पर nine eight zero one seven five seven five three three यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ संतावन पाँच सौ तैंतीस पर संपर्क करके आप मंगा सकते हैं। अथवा आप जिस तरह से हमारे यूट्यूब से आप मदद लेना चाहते हैं, आपको मदद देने के लिए हमेशा हम तैयार रहते हैं। यदि खांसी, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, दमा और गला बजने जैसा आपका गला एकदम बिल्कुल बैठ गया है, साउंड एकदम साए साए आ रहा है, हर तरह से आप निरा, निराश हो गए हैं, तो आपका साउंड अवश्य आएगा। किसी भी तरह का कितनों दिन का गला आपका बैठा है तो आपको अवश्य साउंड आ जाएगा। आप मेरे दवा का प्रयोग कीजिए।
ऐसे उन लोगों के लिए बेहतरीन दवा है जो गायकी का काम करते हैं, रात को जिनका गला का काम है, जो गाना गाने का काम करते हैं, संगीत आप में उनको म्यूजिक में रुचि है और उनको स्टेज प्रोग्राम देना रहता है, या नेता है, वक्ता है, या अथवा और कोई भी जो उनको भी गले से उनको काम लेनी रहती है, अथवा प्रवचन करता है, या वो गायकार हैं, गायक हैं और उनका गला हमेशा साउंड बहने लगता है और धीरे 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 उनका साउंड बैठने लगता है। आप उस समय 10 बूंद अपने जीभ पर इस दवा को लीजिए, आपका साउंड उसी समय खुल जाएगा। खतरनाक से खतरनाक खांसी है जो हर तरह की दवा आपको लेने के बाद भी वो ठीक नहीं हो रहा है, संभाल में नहीं आ रहा है, वो खांसी जिद्दी किस्म का खांसी आपकी ज़िंदगी को बर्बाद कर रहा है, आपको परेशान करके रखा है। आप बगल वाले आस पड़ोस के जो भी व्यक्ति हैं वो भी आपसे परेशान है, आप चिंतित हैं कि मेरा खांसी क्यों नहीं ठीक हो रहा है। लहसुन का, प्याज का, कितने तरह का antibiotic, injection, tablet, capsule, MD, बहुत बड़े फिजिशियन से आप दिखा लेने के बाद भी आपका ये खांसी, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, दमा जैसे ये पांच घातक बीमारी यदि आपको ठीक नहीं हो रहा है तो आप हमसे राय ले सकते हैं। आपको इसलिए आपको नंबर हम इसे दे दिए हैं कि आप इस बीमारी को समझें। ये परमानेंट क्योर हो जाने वाली बीमारी है। हमने हजारों मरीज पर हमने परीक्षण किया था और ठीक हो गया था। ये दवा हम तो भूल ही चुके थे, लेकिन बीच बीच में बहुत सारा रोगी आते हैं, इस दवा का इस्तेमाल हमें करनी पड़ती है। कोई भी उनको फल मूल फ्रूट्स और ठंड से बहुत ज़्यादा उनको एलर्जी रहती है। जैसे ठंड शुरू हुआ, थोड़ा सा भी कुछ ठंड खा लेंगे तो उनका खांसना, हपना ये सब शुरू हो जाता है। तो आप विश्वास रखिए इस दवा पर, आपका खांसी, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, दमा और यहाँ तक क्षय रोग, टीबी जिनको हो गया है, आप ए के टी फोर, रिफाम्पिसिन सारे ऑप्शन को आप अप्लाई किए हैं। आप उसके लिए एम्बिस्टिन का इंजेक्शन भी आप ले ले लिए हैं टीबी के लिए। हर तरह से आप का इलाज हो गया है। उसके बाद भी डॉक्टर ने कह दिया है कि आप M D R multi drug resistance का रोगी हैं, आपको खांसी का या टीबी नहीं जा रहा है, तो आप इस दवा का प्रयोग करके एक बार अवश्य आपको देखनी चाहिए। मैं आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा। यदि मेरा चैनल आप लोगों को अच्छा लगता है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकॉन दबाना न भूलें। हमें इस बात की खुशी हो रही है कि मेरे वीडियो को विदेश में भी देखा जा रहा है और वहाँ से भी फ़ोन आ रहा है उस पर प्लस फाइव पर कॉलिंग होना शुरू हुआ। हम तो डर गए कि ये कौन सा नंबर है। थोड़ा सा बहुत थोड़ा वेट करने के बाद हमने फ़ोन को रिसीव किया तो वो दरभंगा बिहार के वो मरीज हमको फ़ोन किए थे। उनको भी कोई बहुत बीमारी दिखाने के बाद वो कुष्ठ रोग से संबंधित हमने वीडियो को लोड किया था, उसको उन्होंने देखा, काफ़ी पसंद आया। काफ़ी सर्च करने के बाद में लेप्रोसी पर उनको कोई वीडियो नहीं मिल रहा था। वो मेरे वीडियो को देखकर बहुत प्रसन्न हुए और हमसे आज बातचीत हुई। तो हमें भी लगा कि आप देखिए मेरे चैनल को विदेश में भी देखने वाले व्यक्ति देख रहे हैं। हमको खुशी है आप मेरे चैनल को पसंद कर रहे हैं और मेरी बात आपको समझ में आ रही है, मेरे दवा को आप समझ रहे हैं, उसमें भी होम्योपैथी को समझ रहे हैं, तो हम आपको इसके लिए बहुत बहुत बधाई देते हैं। मैं आशा करता हूं कि आप देश दुनिया में कहीं भी बैठे आप स्वस्थ रहें, निरोग रहें, आपको किसी तरह की बीमारी न लगे। और नैनो हॉस्पिटल, छोटा सा एकमात्र हॉस्पिटल जिसमें 10-20 दवाओं का आपके पास किट रहेगा, आप पूरे परिवार का आप इसे इलाज कर सकते हैं और हमसे पूछ पूछ कर अपना इलाज करा सकते हैं। आपको साधारण कोई भी बीमारी हो, थोड़ा सा कठिन में भी चला जाए, हम आशा करते हैं हमको बार बार अस्पताल की चक्कर नहीं लगानी पड़ेगी। हाँ, गंभीर अवस्था में, विशेष अवस्था में आपको तो अस्पताल जानी ही पड़ेगी, उसका कोई उपाय नहीं है। यदि मेरे आप चैनल को लगातार देख रहे हैं तो मैं ये विश्वास दिला रहा हूँ कि यदि आप एक महीना में, दो महीना में, छः महीना में यदि अस्पताल जा रहे होंगे तो ये आपका ड्यूरेशन पाँच से दस साल तक भी हो सकता है कि आपका अस्पताल का मुंह देखना नहीं पड़े। हाँ, कोई ऐसे केसेज हैं बच्चा जिनको अगर नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाया है, इस ढंग का केसे में, केस में आपको जानी पड़ सकती है। और शरीर का कोई अंग फ्रैक्चर हो जा रहा है, इस टाइप के बीमारी में आपको जाना पड़ सकता है। बाकी सब आपको खांसी, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, दमा, एलर्जी कोई भी हो तो आपको घबरानी नहीं चाहिए। आपको यदि दमा है, स्नोफिलिया है, ब्रोंकाइटिस है और इसके साथ में आपका साउंड बिल्कुल बैठ गया है, आप हर तरह से उपाय कर लिए हैं, दवा खाते खाते थक हार गए हैं। हमारे पास ऐसे ऐसे मरीज देखे हैं कि एकदम बहुत ज़्यादा हाँफ रहे हैं, उसके बाद वो क्लिनिक में आए हुए हैं, देखने से उनको डर लगता था, उन्होंने भी बहुत अच्छा दवा का प्रशंसा किया। दवा का प्रशंसा बहुत ज़्यादा हो रही हो रही थी। हम पहले इस इस दवा को बहुत ज़्यादा लोगों को प्रयोग कराते थे और बहुत दिन के बाद बहुत सारे कॉमन दवा से भी हम बीमारी को इसको ठीक करने लगे। लेकिन हमें लगा कि कोई भी पुरानी औषधि जिस पर प्रसिद्धि मिली है, लोग उस दवा का उपयोग कर चुके हैं तो उसको चलाते रहनी चाहिए। कभी-कभी होता है कि दवा का कॉस्ट, जड़ी बूटी का कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से हम लोग दवा तैयार नहीं कर पाते हैं। कुछ दुर्लभ जड़ी बूटी है जो जल्दी मिलता नहीं है, उसी से ये सब दवा तैयार होता है और मार्केट में तीन चार पाँच हज़ार रुपये के जी तक दवा वो चला जा रहा है जड़ी बूटी। तो हम लोग भी चाहते हैं कि सस्ते से सस्ते दवा हम बनाने की कोशिश करें, लेकिन हमें जो अनुभव रहता है उसका कोई विकल्प नहीं रहता है, तभी महंगा दवा देने की कोशिश करनी चाहिए। तो आपको यह दवा खांसी के लिए, स्नोफिलिया के लिए, ब्रोंकाइटिस के लिए, दमा के लिए, जो बच्चे को अक्सर खांसते रहते हैं, हर समय खांसी रहती है, उनका खांसी नियंत्रण में ही नहीं रहता है और हमेशा उनको खांसते खांसते उल्टी तक हो जाता है, आप हमेशा उनको शिकायत लगी रहती है, तो इन सब केसों केस में आपको कफ क्योर फाइव प्लस बहुत ही बेटर है, बेहतरीन है। बहुत सारे मरीजों ने पूछा क्या डॉक्टर साहब इसे ये दवा से खांसी ठीक हो जाएगा? हमने कहा कि ये दवा धरती पर अगर गिर जाए और उसे कोई चाट लेगा तो खांसी ठीक हो जाएगी। आपका बीमारी अगर बहुत ही घातक है, अगर हार्ट वाला कार्डियक अस्थमा हो गया है, कार्डियक अस्थमा में ये दवा काम नहीं कर पाता है। जिनके हार्ट के बल में छेद हो गया है, उसके चलते यदि आपको दमा है तो ये ठीक नहीं हो पाता है, लेकिन उन मरीजों को भी आराम दिला देता है। कोई भी मरीज हो, ठीक करे या न करे, आपको रिलैक्स जरूर कर देगा, जरूर ठीक कर देगा। पंचानवे परसेंट मरीज को ये अस्थायी रूप से ठीक कर देता है। और ये खांसी, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, जिनको बराबर स्नोफिलिया बढ़ा रहता है, हाँफते रहते हैं और तरह तरह के उनको कष्ट, इन्हेलर ये सब लेनी पड़ती है। ये दवा के प्रयोग के बाद मैं आशा कर सकता हूँ कि आपको दवा से बिल्कुल इस रोग से आपको मुक्ति मिल जाएगी। और मछली वाली दवा भी जो आप लोग खाते हैं इलाहाबाद पता नहीं कहाँ कहाँ का, वो भी आप नहीं खाएंगे, इसी दवा से आपको बिल्कुल आराम हो जाएगा। किसी भी तरह के आपको खांसी, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस आपको नहीं ठीक हो रहा है, ये दवा जादू से काम करती है, कफ क्योर फाइव प्लस। आप इसका कभी प्रयोग कर सकते हैं। आप जैसे भी चाहें आप यूट्यूब से इसे हेल्प लेकर इस दवा का प्रयोग करें, आपको मैं आज जानकर मुझे ऐसा अच्छा लग रहा है कि ये जो चीज़ है, आज हम कई कमेंट आया है कि आप एलर्जी पर, दमा पर, अस्थमा पर ये आप वीडियो बनाएं, तो उसके लिए वीडियो है। यदि आप वीडियो पहले से देख रहे हैं, यदि आप हमसे संपर्क नहीं कर पा रहे हैं तो कम से कम अमलोकी क्यू के मात्रा में 10 बूंद दिन में 3 बार आपको लेनी चाहिए। इसे भी खांसी, स्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, दमा जैसे घातक बीमारी कंट्रोल में रहता है। और ठीक करने के लिए आप nine eight zero one seven five seven five three three यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ संतावन पाँच सौ तैंतीस पर आप संपर्क करके अपना कोई भी बीमारी के, के बारे में आप जानकारी ले सकते हैं जो कहीं भी ठीक नहीं हो रहा है। मैं आपसे अब विदा लेना चाहता हूँ। टेक केयर, आप अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।